आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, यह है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सेजल। तो आइए देखते हैं आज के कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस की ओर। अखिलेश यादव का भाजपा सरकार पर निशाना, कहा-महंगाई, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार ने देश को कमजोर कर दिया। योगी सरकार के अपराध के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति से बदला यूपी, हजारों करोड़ की संपत्ति जब्त। राजस्थान में 1 जनवरी से 450 रुपए में मिलेगा घरेलू गैस सिलेंडर, सीएम भजनलाल शर्मा का ऐलान। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। अखिलेश यादव का भाजपा सरकार पर निशाना, कहा-महंगाई, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार ने देश को कमजोर कर दिया। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव बुधवार को पार्टी के मुख्यालय लखनऊ में डॉक्टर राम मनोहर लाल लोहिया सभागार में विभिन्न जनपदों से आए प्रमुख पार्टी पदाधिकारियों की बैठक में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने संबोधित करते हुए भाजपा सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा, भाजपा का दुष्प्रचार जारी है, चारों तरफ लूट मच गई हुई है। भाजपा ने सत्ता का जमकर दुरुपयोग किया है, ऐसा तो किसी सरकार में भी नहीं हुआ। संवैधानिक संस्थानों को कमजोर किया जा रहा है, लोकतंत्र पर हमला जारी है। समाजवादी पार्टी लोकतंत्र और संविधान को बचाने की बड़ी जिम्मेदारी निभाने के लिए संकल्पित है। 2024 के लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी सावधानी और पूरी सतर्कता से पीडीए इंडिया गठबंधन मिलकर भाजपा को सत्ता से हटाने का काम करेगी। जाकर भाजपा के झूठे वादों और काले कारनामों की सच्चाई से अवगत कराने के कोई कसर नहीं छोड़ेगी। भाजपा के झूठ की जानकारी हर बूथ स्तर तक समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता देंगे। कार्यकर्ता अनुशासित रहकर हर बूथ पर मुस्तैदी भाजपा को हराने का काम करेंगे। साथ ही कहा, महंगाई, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार ने देश को कमजोर कर दिया है। अर्थव्यवस्था चौपट है, जनता का हर वर्ग असंतुष्ट है। विपक्षी कार्यकर्ताओं, विशेषकर समाजवादी पार्टी को निर्दोष कार्यकर्ताओं को झूठे मुकदमों से फंसाकर उनका हर तरह से उत्पीड़न किया जा रहा है। गरीबों के साथ अन्याय करके उन्हें सताया जा रहा है। इसके साथ ही कहा, उत्तर प्रदेश में जो कुछ भी विकास दिख रहा है वह सब समाजवादी सरकार की देन है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर की पुलिस सेवा यूपी डायल 100 और महिला अपराध नियंत्रण के लिए 1090 वुमेन पावर लाइन सेवा, प्रसूताओं को अस्पताल लाने के लिए 102 एम्बुलेंस और सड़क दुर्घटना में तत्काल घायलों को उपचार के लिए अस्पताल लाने के लिए 108 एम्बुलेंस सेवा शुरू कर दी गई थी। भाजपा सरकार ने इन सभी जनहित की सेवाओं को बर्बाद कर दिया है। भाजपा सरकार से जनहित की किसी भी योजना की उम्मीद करना व्यर्थ है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। योगी सरकार के अपराध के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति से बदला यूपी, हजारों करोड़ की संपत्ति जब्त। उत्तर प्रदेश के कानून व्यवस्था को लेकर पिछली सरकारों के कार्यकाल में अक्सर सवाल खड़े होते एक बड़ी वजह थी, जिसकी वजह से प्रदेश में व्यापारियों को काफी दिक्कत होती थी। उद्योगपति यहाँ निवेश से डरते थे, लेकिन जिस तरह से पिछले छह साल के भीतर प्रदेश की कानून व्यवस्था को पूरी तरह से बदलने का काम योगी आदित्यनाथ सरकार ने किया है, उससे न सिर्फ प्रदेश में कानून का राज स्थापित हुआ है, बल्कि निवेश बढ़ रहा है। प्रदेश में विकास तेज गति से हो रहा है, युवाओं के लिए रोजगार के अवसर पैदा हो रहे हैं। योगी सरकार सत्ता में आने के बाद कानून व्यवस्था को सर्वोपरि रखती आई है। खुद योगी आदित्यनाथ को बुलडोजर बाबा के नाम से भी जाना जाता है। माफिया गुंडी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति के चलते प्रदेश में अपराधियों की रूह कांपती है। अपराधियों के घर पर बुलडोजर चलाने की बात हो या फिर उपद्रवियों से हर्जाना वसूलने की बात हो, योगी सरकार कानून का उल्लंघन करने वालों के साथ किसी भी तरह की कोई रियायत नहीं बरतती है। प्रदेश में योगी सरकार की जीरो टॉलरेंस नीति का ही परिणाम है कि उत्तर प्रदेश को आज नया उत्तर प्रदेश के तौर पर जाना जाता है। उत्तर प्रदेश सुरक्षित गंतव्य के तौर पर उभरा है। प्रदेश में बेहतर कानून व्यवस्था की वजह से अपराधियों को लगाम लगी है। अपराधियों के खिलाफ योगी सरकार किसी तरह का रुख अख्तियार करती है, उसकी तस्दीक इस बात से होती है कि प्रदेश सरकार ने तिरसठ हजार से अधिक अपराधियों पर गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई की है, जबकि आठ सौ छियालीस अपराधियों के खिलाफ एनएसए के तहत कार्रवाई की गई है। गैंगस्टर एक्ट के तहत अपराधियों की नौ हजार एक सौ छियालीस करोड़ रुपए की चल और अचल संपत्तियों को जब्त कर लिया गया है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर।
राजस्थान में एक जनवरी से 450 रुपए में मिलेगा घरेलू गैस सिलेंडर, सीएम भजनलाल शर्मा का ऐलान। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने बुधवार को टोंक जिले में कहा कि एक जनवरी से 450 रुपए में सिलेंडर मिलेगा। चुनाव के दौरान भाजपा की तरफ से ये वादा किया गया था। वहीं अब इस वादे पर मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने मुहर लगाई है। दरअसल राजस्थान विधानसभा चुनाव के दौरान भाजपा ने चुनाव प्रचार के दौरान 450 रुपए में गैस सिलेंडर देने का वादा किया था। वहीं अब चुनाव के बाद मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने 450 रुपए में गैस सिलेंडर देने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि 1 जनवरी से 450 सिलेंडर मिलेगा। दरअसल मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा बुधवार को टोंक के दौरे पर रहे। यहां वे विकसित भारत संकल्प यात्रा के शिविर में शामिल हुए। इस दौरान सीएम शर्मा ने वहां मौजूद लोगों के साथ संवाद भी किया। शिविर को संबोधित करते हुए सीएम शर्मा ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी को जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। उनका सपना है कि हर व्यक्ति को केंद्र सरकार की योजनाओं का लाभ मिले, कोई भी व्यक्ति इससे छूटे नहीं। इसी के लिए यह विकसित भारत संकल्पना यात्रा निकाली जा रही है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app से डाउनलोड करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, कुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं www.mnsnewstv.com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।